क्या आपके मन में ऐसा कोई सवाल है या ऐसी कोई दुविधा है जिसकी सुविधा की तलाश में हो कि आखिरकार सिविल सर्विसेज की तैयारी में कौन से और कैसे समाचार पत्र पढ़ने चाहिए? पत्र पत्रिका को लेकर के सिविल सर्विसेज में बड़ी भूमिका होती है। समसामयिक विषयों को लेकर के सिविल सर्विसेज में काफ़ी प्रतियोगी कहीं ना कहीं एक अच्छा वक्त बिताता है और अपने प्रोफेशन को धार देता है। तो जो सिविल सर्विसेज के प्रतियोगी समाचार पत्रों को लेकर के यह चिंता करते हैं या चिंतन करते हैं कि कौन सा अखबार पढ़ना चाहिए और अखबार के भीतर क्या पढ़ना चाहिए, तो यह बात सही है कि जितने समाचार पत्र हैं सब तो आप पढ़ नहीं सकते और सबकी ज़रूरत नहीं है। जनरली इंग्लिश मीडियम के जो प्रतियोगी होते हैं द हिंदू को प्रेफर करते हैं और इसी तर्ज पर अगर मैं बात करूं, ऐसे Indian Express, Times of India का भी नाम लिया जा सकता है, लेकिन अगर मैं हिंदी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो जनसत्ता और दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण जो है वो सिविल सर्विसेज के लिए काफ़ी उपजाऊ माना जाता है। अब सवाल उठता है कि इसके अलावा आपका इंटरेस्ट क्या है वो आप भी डिफाइन और डिसाइड कर सकते हैं, बशर्ते कि यह एक मानक के तौर पर जो मैं आपसे बात कर रहा हूं, जहां आपको काफ़ी मदद मिल सकती, काफ़ी सरल हो सकता है, चीज़ें स्पष्ट रहती हैं और जो बातें कही गई हैं उसमें काफ़ी पुख्ता तरीके से इंटेलेक्चुअलिटी भरी गई होती है। मैं भी चूँकि एक लेखक हूँ और ऐसे अखबारों के लिए संपादकीय पर रहता हूँ, तो मैं समझता हूँ कि इनकी जो उपादेयता है उस दृष्टि से काफ़ी मैं प्रमुख मानता रहा हूँ और है भी, और हम भी अपने तैयारी के ज़माने में ऐसे ही समाचार पत्रों को प्रमुखता देते थे। अब सवाल आता है कि आप पढ़ेंगे कैसे, यानी समाचार पत्रों की जो पढ़ाई है और उसमें से प्राप्त ज्ञान की जो गढ़ाई है वह कैसे सुगम और सरल बने, कैसे आपकी परीक्षा में फलदायी सिद्ध हो, इसके लिए मैं आपको थोड़ी सी मेरे साथ अंत तक वीडियो को देखिए। और यह सब खेल जो है ना आप ही के लिए होता है। ये जो मैंने बोला कि अंत तक वीडियो देखिए, इसमें आप ही का फ़ायदा है। आपको लग रहा होगा कि Prayas IAS study circle के डायरेक्टर हैं डॉक्टर sushil kumar singh, इनका कोई निजी हित होगा। अरे भाई, निजी हित में Dehradun में कोचिंग संस्था है, uttarakhand के, उत्तर प्रदेश के बहुत सारे प्रतियोगी फेस टू फेस क्लास करते हैं, ऑनलाइन क्लासेस करते हैं। कुछ वीडियो आप लोगों के लिए भी डाला जाता है। आखिर उदारता और जो संदर्भ संदर्भ सहित व्याख्या है एक शिक्षक की, वो भी तो होनी चाहिए। तो जो सवाल प्रतियोगी हमसे पूछता, हमको लगता है जो हमसे मिलता नहीं उसके पास भी तो सवाल होंगे, तो इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचते हैं, बस इतनी सी बात है। अब आइए कि कैसे पढ़ना चाहिए। आप जानते हैं कि हर अखबार का अपना एक फ्रंट पेज होता है, एक लास्ट पेज होता है। तीन पेज, पाँच पेज, सात पेज, संपादकीय, खेल कूद, अंतर्राष्ट्रीय, इकोनॉमिक, ऐसे कई आप देखेंगे भागों में, पेजों में ये सारी चीज़ें बटी होती हैं।
आप देखे होंगे कि जितनी भी चीज़ें बड़ी प्रायोरिटी की होती हैं, प्राथमिकता लिए होती हैं, बड़ी घटनाक्रम से जुड़ी होती हैं, उनकी खबरें या तो प्रथम पेज पे होंगी या थ्री तीसरे पेज पे होंगी। और जितने बहुत ही इंटेलेक्चुअल किस्म की प्रस्तुति होगी वो संपादकीय हो गया या किसी विशिष्ट परिशिष्ट जो जोड़ दिया जाता हो उसमें होगा। और आर्थिक और समसामयिक अंतर्राष्ट्रीय जो पेज होते हैं वो भी निरंतर हमेशा उसमें देखे जा सकते हैं। और लास्ट में आप देखेंगे कई समाचार पत्र शोध से जुड़ी बातें भी लिखते हैं। अब सिविल सर्विसेज की डिमांड क्या है, बिना उसको समझे समाचार पत्र को उठाना एक प्रकार से कह लीजिए कि दुधारी तलवार है। हो सकता है कि आप ऐसी खबरें पढ़ गए जो समय भी ले गया लेकिन वो सिविल सर्विसेज में उपजाऊ नहीं रहा। आपको पेन और कॉपी रखना है, समाचार पत्रों में किताब की तरह लाइन नहीं खींचना, और लाइन खींचने का मतलब ज्ञान अंदर गया ऐसी कोई परिभाषा भी नहीं है। समाचार पत्र को उठाइए, पेन कॉपी के साथ बैठिए जैसे किताब पढ़ते हैं। फ्रंट पेज की वो खबर देखिए जो पॉलिटिकल तो हो लेकिन जिसका स्टैंड गहरा बनता हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर रसिया ने यूक्रेन पर हमला किया और ये फ्रंट पेज की खबर है तो आपको देखना है कि भारत ने इस पे क्या स्टैंड लिया, उसको आपको कहीं ना कहीं अपना हिस्सा बनाना है कि भारत का क्या स्टैंड है। अगर किसी और मुद्दे पे, जैसे कि चीन में इन दिनों उइगर प्रांत में जाके देखेंगे कि मस्जिदें तोड़ी जा रही हैं और ये हल्ला चल रहा है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र संघ में अगर भारत चीन के खिलाफ नहीं होता है तो यह स्टैंड आपको इस नज़रिए से देखता है, देखना है कि क्या नॉलेज में ये भी लिखा है कि भारत चीन भी कई मामलों में, ऐसे मामलों में जहां पर मानवाधिकार वगैरह की जब बात आती है तो चीन भी बायकॉट करता है, यानी कि भारत के खिलाफ वो भी वोटिंग नहीं करता है। तो क्या यह शक्ति संतुलन का केंद्र होता है या संतुलन विकसित किया जाता है? ये कोरिलेशन क्रिएट करके अगर ज्ञान को समेटेंगे तो सिविल सर्विसेज की ओर होंगे। अगर सिर्फ ज्ञान को लेंगे तो ये ज्ञान तो हो सकता है, लेकिन कितना उपजाऊ होगा सिविल के लिए ये दुविधा बनी रहेगी। तो फ्रंट पेज की खबरों का कोरिलेशन क्रिएट करना चाहिए, क्योंकि खबरें तो हैं, हो सकता है कि डेढ़ महीने पहले जो अखबार पढ़ें उससे वो ब्रीफ जुड़ता हो, तो ये कंसिस्टेंसी डेवलप करें और अपनी चीज़ों को निर्मित करें। आगे के पेज में जाएंगे, बहुत सारे लोकल खबरें भी रहती हैं, वो आपका विषय नहीं है, लेकिन चूंकि उस शहर में उस प्रदेश में रहते हैं तो यह आपकी ड्यूटी है कि थोड़ा वहाँ की जानकारी भी होनी चाहिए। तो एक जागरूक नागरिक के नाते ऐसी खबरें ले लें दस पाँच मिनट में तो कोई बुराई नहीं है। संपादकीय पृष्ठ को जब पढ़ें तो बिल्कुल एनालिसिस करें, उसमें फैक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, कंसेप्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आप दो तरह के नोट्स बनाएं, एक मुख्य परीक्षा के सवाल की दृष्टि से, एक प्रारंभिक परीक्षा के सवाल की दृष्टि से। आप जिन अखबारों को मैंने नाम लिया, ये अखबार आपको प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों के सवाल कमोबेश रोज की स्थिति में तो रहते हैं, हो सकता है किसी दिन ऐसा ना हो, लेकिन अक्सर आप देखेंगे इस तरीके की चीज़ रहती है। तो पूरा पढ़िए और प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के सवाल निकालिए और देखिए कि अगर ऐसे सवालों में आपको ये उत्तर भरना है तो ये फैक्ट और ये कंसेप्ट आपको कितनी मदद कर रहे हैं, वो चीज़ उतार के रख लीजिए एक पेज में, संपादकीय खत्म कीजिए। चलिए उस परिशिष्ट की ओर जो विशेषांक के तौर पर है। जैसे अगर पेड़ों की कमी से पर्यावरण को नुकसान हो रहा है और पूरा पेज छपा हुआ है तो आप चल दीजिए कहाँ से, पर्यावरण दिवस कब मनाया गया, स्टॉकहोम में क्या हुआ और किस तरीके से पृथ्वी सम्मेलन और तमाम चीज़ें हुई, कोपेनहेगन की मीटिंग, इन तमाम चीज़ों का वहाँ उल्लेख मिलता है। तो आपको एक पेज में पूरी कहानी मिलती है। उस कहानी में आप दो चार डिवीज़न कीजिए, एक तो करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कीजिए, एक ट्रेडिशनल के पॉइंट ऑफ व्यू से कीजिए, एक फैक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से कीजिए और एक कंसेप्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से कीजिए और क्वेश्चन उसमें भी व्याप्त कर लीजिए। ये कभी-कभी किसी समय देखे होंगे, अलग-अलग दिनों में ऐसे परिशिष्ट आते हैं, कभी विज्ञान तकनीक पे आते हैं, कभी पर्यावरण पे आते हैं, कभी किसी और मुद्दे पे आते हैं, जैसे कि तीन तलाक पे आ गया, मानवाधिकार पे आ गया, ऐसे मुद्दे बनते रहते हैं, तो वो आपके लिए बड़े मददगार होते हैं। आर्थिक पेज पे जब जाएं तो आर्थिक पेज पे कई खबरें आपकी जानकारी के लिए होती हैं, कई होती हैं जो सिविल सर्विसेज के लिए, जैसे रेपो रेट का बढ़ना। अगर रेपो रेट बढ़ता है तो बैंक रेट बढ़ता है, बैंक रेट बढ़ता है तो ईएमआई बढ़ती है, कार और घर पे लोन लिए हैं उनकी जो ईएमआई है वो बढ़ जाती है। अगर क्या रेपो रेट से क्या कंसेप्ट बनता है, रेपो रेट पहले क्या था, 2009-10 में क्या था, सबसे कम कब था, देखेंगे तो जनरली ऐसे खबरों में ऐसी पूरी चीज़ें लिखी होती हैं। तो आप एक बार ताज़ा हो जाइए कि रेपो रेट से, रिवर्स रेपो से, बैंक रेट से क्या इफेक्ट पड़ता है और अपने को उसमें कहीं ना कहीं उसके प्रभाव, दुष्प्रभाव, महंगाई से, इन्फ्लुए-, इन्फ्लेशन से, सबसे जोड़ करके कुछ आधा पेज में या थोड़े दो चार लाइन में बना लीजिए, आपके लिए बड़े मददगार होंगे। नहीं यही पत्रिका पत्र में खोजते रहेंगे, एग्जाम आता है कंफ्यूज रहते हैं, तो ये आपका एक लिटरेचर पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है। तो एक मैं एग्जाम्पल दिया। इसी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में जब जाते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी गुणात्मक और कहीं कहीं मात्रात्मक पक्ष लिए होते हैं। जैसे माना पाकिस्तान से हमारा कोई ऐसा हो गया तो वो मात्रात्मक है क्योंकि वहाँ कुछ न कुछ चलता रहता है, या लंका में कोई प्रॉब्लम हो गई तो वो मात्रात्मक है, कैसा चलता रहता है, या कोई जो है दक्षिण चीन सागर में चीन ने कुछ कर दिया, ताइवान के लिए कुछ बोल दिया, एक ऐसी मतलब कमेंटबाजी वाली चीज़ें जो है मात्रात्मक हैं। लेकिन अगर क्वाड की मीटिंग हो रही है, अगर माना वो जी ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है, ब्रिक्स की मीटिंग हो रही है, एससीओ की मीटिंग हो रही है, या दो देश द्विपक्षीय कोई समझौता कर रहे हैं, हस्ताक्षर कर रहे हैं, या कोई चीज़ का ख़रीदारी कर रहे हैं, आयात निर्यात को लेकर के कोई चीज़ें कर रहे हैं, मुक्त व्यापार की बात कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा सघन समझ लेना चाहिए कि ये गुणात्मक की बात है। और ये गुणात्मक पक्ष को कहीं ना कहीं आप अपने कॉपी में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा की दृष्टि से क्लासिफिकेशन किए, उसको बना करके रखिए। जिस तरीके से जिस तरीके से पूरा पॉइंट ऑफ व्यू है, उसमें एक नज़रिया मैं आप पे और डाल देता हूँ। चूँकि मैं एक कॉलमनिस्ट हूँ, मैं जनसत्ता और दैनिक जागरण सहित कई अखबारों के लिए लेख लिखता हूँ और मेरे लेख जाके देखेंगे तो अलग अलग, खासतौर से अंतर्राष्ट्रीय good governance, economic point of view से मैं बहुत सघन और बहुत ही सिविल सर्विसेज के मोटिव से ही लिखता हूँ। जैसा कि मैंने बताया, जो हिंदी के अखबार हैं वो काफ़ी, जैसे जनसत्ता और राष्ट्रीय संस्करण है दैनिक जागरण का, इसमें जाके देखेंगे तो जो नौ पेज होता है दैनिक जागरण का और जनसत्ता का जो संपादकीय बहुत एकेडमिक होता है। और चूंकि मैं एक एकेडमिक ग्राउंड का हूँ तो बहुत ही खूबसूरत मेरे लेख होते हैं, औरों को भी लेख बहुत सुंदर होते हैं, तो उनको भी पढ़ सकते हैं, यानी कि मुझे भी तो पढ़ ही सकते हैं, बाकियों को भी पढ़िए। सब हम तो रोज़ के लिए बोल रहे हैं, खबर के साथ साथ संपादकीय भी बोल रहे हैं। जिस तरीके का स्वभाव अखबार का होता है, लगभग हम समझते हैं कि सिविल सर्विसेज की दृष्टि से आप काफ़ी कुछ इतने में हासिल कर चुके होते हैं, लेकिन लास्ट पेज में जब जाते हैं तो कुछ अखबार बड़ी रिसर्च की बातें किए होते हैं, जैसे कोरोना के फैलने से आ, लोगों की जो है आँखों पे असर पड़ा, उनके सेहत पर असर पड़ा, अभी भी वो असर है। तो ऐसी चीज़ें पढ़ने से थोड़ी सी कनेक्टिविटी, कोरिलेशन, और कोई दवाई बन रही है, कोई नए तरीके का शोध हो रहा है, या किसी को नोबेल पुरस्कार मिल रहा है, या कोई मेडिसिन में मिल रहा है, किसी को केमिस्ट्री में मिल रहा है, तो आपको ये सब की भी जो जानकारियाँ होती हैं वो तथ्यात्मक किस्म की आती हैं, बट वहाँ पढ़ेंगे तो एक कंसेप्ट डेवलप होता है। तो आप ऐसे पेजेस पर रोज टिकिए पेन और कॉपी के साथ, और जिस तरीके का आपका दृष्टिकोण है उसमें सिविल सर्विसेज के दृष्टिकोण को भी शामिल कीजिए। आप अपने दृष्टिकोण से ही सफलता नहीं पाएंगे जब तक कि सिविल सर्विसेज वाला दृष्टिकोण नहीं आएगा। और सिविल सर्विसेज का दृष्टिकोण कंसेप्चुअल है, केवल फैक्चुअल नहीं। इंफॉर्मेशन अखबार से मत लीजिए, इंफॉर्मेशन को फ्लो कीजिए, डेढ़ सौ दो सौ शब्दों में बताने की कैपेसिटी पैदा कीजिए। तो अखबार पढ़ने की ऐसी जो विधा है ये साथ में लीजिए, साथ में अपनी भी टेक्निक का इस्तेमाल कीजिए। आज मैंने आपको बताया कि समाचार पत्र सिविल सर्विसेज की तैयारी में कैसे उपयोग करें, कैसे पढ़ें। अगले क्रम में हम आपको पुस्तकें क्या पढ़नी चाहिए, पाठ्यक्रम को कैसे तैयार करना चाहिए, आप ग्रेजुएशन में हैं तो कैसे करना चाहिए, आप आफ्टर ग्रेजुएट हैं तो कैसे करना चाहिए, बारहवीं के बाद कैसे करने चाहिए, ऐसे जितने भी सवाल हम समझते हैं दर्जनों हैं या सैकड़ों हैं, आपको क्रमिक तौर पर वीडियो में मिलता रहेगा। और uttarakhand के जो प्रतियोगी मुझसे जुड़ना चाहते हैं वो फेस टू फेस Dehradun हमारी क्लासेस चलती हैं, वहाँ आ सकते हैं। और बाकी ऑनलाइन क्लासेस हैं, बाकी ये तो आपके लिए सुविधा हमने दिया ही है। तो मैं समझता हूँ कि मेरा जो नंबर है और जो मेरा वेबसाइट है उस पर जाइए, 9456120502 ये मेरा नंबर है। आप सीधे संपर्क कर सकते हैं, संवाद कर सकते हैं। अपनी जो क्वेश्चन है यानी जो आपका प्रश्न है उसका सीधे उत्तर मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। तो आज का वीडियो, आज का ये जो विषय है यही मैं समाप्त कर रहा हूँ। आज आपने, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ और यकीन करता हूँ कि अखबार कैसे पढ़ें, इसमें कुछ न कुछ इस कार्यक्रम को देखने से आपको लाभ ज़रूर मिला होगा। Thank you very much.